हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? अक्सर मैं आपके सामने शिक्षक भर्ती से जुड़ी जानकारी लाता रहता हूं। आज भी ऐसी जानकारी लेकर आया हूं। हम बात करेंगे एक आपके आदेश जारी हुआ वर्ग एक, वर्ग दो और वर्ग तीन की पोस्टों की गणना को लेकर। तो वो मेरे लिए एक भाई ने भेजा है, उस पर समीक्षा करेंगे। साथ में आपका कल रिजर्वेशन पर सुनवाई है, तो फाइनली आपका डिसीजन आएगा कि नहीं आएगा उस बारे में भी बात करेंगे। तो चलें पहले हम वो आदेश देख लेते हैं। तो दोस्तों ये वो आदेश है जो लोक शिक्षण संचालय मध्य प्रदेश से निकला है। इक्कीस नौ दो हज़ार बीस का आदेश है दोस्तों, और इसमें आप विषय देख रहे होंगे कि इक्कीस नौ दो हज़ार बीस की स्थिति में प्राथमिक शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक के रिक्त पदों की जानकारी उपलब्ध कराने हेतु। तो दोस्तों ये हमेशा दो तीन महीने या चार महीने में एक सर्वेक्षण जरूर कराते हैं। इसका मकसद होता है कि यदि कोई पोस्ट ट्रांसफर से भर दी गई है या कोई पोस्ट ट्रांसफर होने से खाली हुई है या फिर कोई रिटायर्ड हो गए हैं, उनकी पोस्ट खाली हो गई है, उनकी समीक्षा करना। तो ये आपके वर्ग एक, वर्ग दो और वर्ग तीन तीनों के ही जो क्लासेस हैं उनके दोस्तों यहाँ पर समीक्षा की जा रही है। तो ये लेटर उसी के संबंध में है दोस्तों, और ये आपका इक्कीस नौ दो हज़ार बीस का है, लोक शिक्षण संचालय मध्य प्रदेश से निकला हुआ है। अब हम अगली न्यूज पर चलते हैं। तो दोस्तों जैसे आपको मालूम है कि रिजर्वेशन पर आपका फैसला कल आ सकता है, क्योंकि तेईस नौ दो हज़ार बीस को सुनवाई है। अब बहुत से भाई बहन ये कह रहे हैं कि सर डेट तो आगे नहीं बढ़ जाएगी। तो आपको जैसे मालूम है कि 18 अगस्त इसकी फाइनल डेट बताई जा रही थी और government ने जो है इस पे अपना पक्ष रख दिया था। उसकी समीक्षा के लिए चार सप्ताह का टाइम दिया गया था और वो पूरे हो गए हैं। अब जो अगली डेट दी गई थी वो तेईस नौ दो हज़ार बीस को दी गई है। हालांकि इसमें अब यदि समीक्षा कंप्लीट हो गई है दोस्तों तो आपका कल डिसीजन आएगा ही आएगा। हमारे जो शिक्षा मंत्री जी हैं उन्होंने वक्तव्य दिया है कि जब तक कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता हम आपकी काउंसलिंग कैसे कर सकते हैं वर्ग एक और वर्ग दो वालों के लिए। तो दोस्तों उस हिसाब से देखा जाए तो एक महीने का समय पूरा हो चुका है, डिसीजन आना चाहिए। लेकिन यदि ये डेट्स आगे बढ़ती है दोस्तों तो आप ध्यान रखें कि आपकी जो काउंसलिंग की डेट्स है वो भी ऑटोमेटिकली आगे फिर बढ़ी जाएगी, क्योंकि शिक्षा मंत्री जी साफ बयान दे चुके हैं कि जब तक आपका फैसला नहीं आ जाएगा हम आपकी काउंसलिंग कैसे कर सकते हैं। तो I hope कि तेईस नौ दो हज़ार बीस को आपका फैसला आ जाए, जिससे कि आपकी काउंसलिंग फिर से स्टार्ट हो सके। तो ये वीडियो एक सूचना मात्र था, आपको देखने के लिए इतना समय निकाला दोस्तों, तहे दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।